कुछ माने चुरेंट्स स्टांडर नें सब्जेक्ट करने वाले हैं वो लेशन गत्य विभाग्स लेगा लाया है और लेशन का नाम है मेटी दिमार से अमारे लेशन यह पाइड के लेखर का नाम है हरीमान सराई बच्चन जीनका जन्रस्तार नेंटीन सेवंडे इस्क्रिशन में हुआ था और आत्मनकथांस टकार का यह लेशन है तो आएए हम लेखर पढ़े चलेते हैं हिंदी साहित जन्य हरीमान सराई बच्चन का नाम उन्ती एक मांत्रा प्रती से अमर हो गया हाला कि विपूर मंत्रा में साहित सर्जिक याद चाया वाज़त्यकार के कवियों में बच्चरी कुषिष्ट्र सर्जिक रहे हैं लहावार दुस्विधाली के अमिरिचित प्रद्यवक के रुप में तक पस्याद दिरीजी में सर्कारी सिवा आकाश् प्रती जिुस्वाय दी भारत के एक इसिर्ष्ट कवी के रुप में राश्म पते जी याएध सब्स्यक मनोह निप किया था प्रादम्री म्द्रीं के रियत पार्ण मेंने की थी मदेुसाला के कवरी के रुप में बच्चन जी को इतनी सोहरत को ळी कि उनकी मदुसाला का सभाव शम्मिलनों कवी गोश्टी आदी में होता था लोग बड़ी संध्या में उमरते हैं केम्रीश इनिश्टी में जोहन पैट्स का कवी के समगरवांग में पर आपने PhD की हैं केंद्रिय मंत्रा ये दिली में आपने हिंदी विशिसर नेटेर्ट में और प्रतीम काले की ह आपको कई पुरस्का जैसे शोवियल लेंग पुरस्का, शहित अगादमी पुरस्का और पद्म विभुशन आदी पद्मी रात भी है ती पर कैसे रुकुमे आद लेहरों का नियंद्र और इस पार प्रितुम मदू है उस पार नजाए क्या होगा जैसी कावय कमतिया आज भी लोगु की जुबार पर है मजुसाला, निशानी मंत्र, शक्त रंगिन, मिलन याईन, आकुलंतर और एकांत संगीत नामत इनके सुप्रसित कावय शुमर है तो क्या भुलू, क्या यावरो, नीड का निवांच की बशेले से दूर और दस द्वार्व से फोपान द्वार्व से सक से चार खंडोर में ने लिखी आपकी आत्मकथा है मेरी निमारी श्यामा नहीं आत्मकथांस है, जो क्या भुलू, क्या यावतम में से गया गया है बच्चन जी की प्रथम पत्नी का नाम श्यामा है, जो उसरी अर्थ में एक आदा सा जीवन संगेनी की श्यामा की निमारी उसकी खुट्ती नहोंकर बच्चन जी की जो श्यवा बक्ते करते लिए लिए बच्चन जी का यावंतव्या, श्यामा की पत्ती बक्ती, कत्तव्य परायंटा और निश्था का पत्तिक है प्रस्तुत आत्म प्तान्स में श्याना की बिमानी का जर्गना और कारुमिंग श्वर दियूपन मिलता है तो दूसर युक, कभी की बहुत और श्रमेंदरी श्लता का पटटी करण मिलता है क्या बुर्व क्या यार हो स्रीक अत्मकत्या है हिंद्वी के पीस सुफ रसित कवी ने अपने संस्मान बड़े ही उच विदंग से आलेखित किये हैं कवी अपनी जीवत की घटनाओं के साथ उस यूग का चित्र भी ये जिता है प्रस्तुत अंस क्या बुलू क्या याद करू से लिया गया है इसका यह से सब्सक्राइब मेरी बिमारी श्यामाने लिए विश्यविश्टू का भी नेदेश करता है तो अब हम लेसर कारेव करते हैं आप टेक्सुक में ही ज्यान रखिये हैं मैं अपनी बिमारी को दुल्राण बालों में नथा सच कहुं तो मैं अपनी बिमारी के क्टि प्रती रया रहा सायत में गादी जी के रहे कहीं पड़ा था कि बिमारी बिमार होना अपराज है हमेरी जो सरेड़े दिया गया है उसे हम स्वल्षत नईरख है तो हम अपराजी तो है मैं इस तर्थ को कुछ और आगे दी गया था, अपना जी को दंद देना चाहिए, मुझे जब कभी छोती मोती मरिपोती, जुका बुखार, खांश्री की शीर्दत, तो मैं खार पंद लेटता, और भी अपने से काम लेटा, मुझे बरे बुट बुखार में अपनी रात की दुशनों पर जाने की याग है, बुखार की गर्मी और तेजी में तो मैं और जोस्ते पढ़ादा, मजदूरी करके रोटी कवाने वाले को बिमार पढ़ने का क्या अधिकार है, बिमारी अमीरों की हरम जत्दी है, गईबों को उसे अपने अच्छे न लगाना चाहिए, लिखने में तो इंचा भुखार मुझे सब तरह से सहाया, प्रेयरत और प्रोसाहत लगता, एक तरह की आप, जिससे मेरी अनुझितियों में ताप आता है, जिसने गल पिगल कर मेरा अधिये घलता है, एक तरह की बढ़ती, जो मे ले चाहिए, भाव, कलतना हो, वाज देकर उच्छलिक कर जी, यह तो मैं नहीं कमबर भुखार में उम्हें अध्वजा कर लिखता था, पर अगर में लिखना चाहता था, तो भुखार मेरे लिए कोई बादा नहीं बन सकता था, हलके भुखार में तो मेरे सब काम हरस्द मा जिखता था, कि हां भुखार है और मेरे बहु कुझा वी ऐसा लेकर तेको, सायट इंग भीन में अपनी आफ्मा तठा में लिखा था, कि कभी-कभी उसे भुखार में भी काम करना करता, और जब भुखार में भुखार था, तो अच्छी कहाने मा लिखा नहीं, भुखार मे प्रसंद बस मुझे याद आ गया है कि अपनी दो चट्टाने की दू सबसे बड़ी कविदाय सात्रम के नौबल पुरसका ठुप्रा देने पर और दो चट्टान अथ्वा सिसीफ और शिबर पस हनुमान मैं पुरुषी में पड़े पड़े लिखे थी बहराल जब मैं अपनी जबान पर था बीमारी मुझे पराजित न करतीfish मैं हिर अपनी जीत से बीमारी को परायवड करता था बुखार सुकार आ कि कि इत्ने दिन चलता था विश्राम की बारी कखा करते थे मार के पिछे बुद बावे और मैंने अपने प्रव्सेसित किया था कि काम के पिछे बुखार अबाल यह बुखार मामुली में था इसका संबंद उस उभान से था जो पिछले नौ मैंने से मुझे जच्चोन गाल था और जो शांत मुनेट से पूर्वर सबसे अधित विद्वम सब जटका मुझे को देगा था स्कूल बंद था टुशन उपर में जाता था उनकी आमदरी की जरूरत थी किताबों की अभिणियम नहीं थी करज सेर पर चले थे बुखार दस दिन चला बिस दिन चला महिने पर चला दो महिने चला जिलाय आगे अब बुखार के साथ उशन पर ही जाना नहीं होता दिलबर सुन में बढ़ाना भी परता बुखार का नहुना वली तुबह बिलकुल स्ताम को 101-102 अंस के बीच कमजोरी दिन दिन बढ़ती कुए कभी-कभी धिनी खांसी दवा शौक या दवाबाट को एक होमियोपेट कर रहा था कभी-कभी सुस्का क्या मुझे नपेजिक हो गया हो गया हो तो ऐलोपेटी का इलास तो अपनी भीके के बाहर है क्या कुछ सम मेरी जी वहा प्रस्तरस्वति बैटी जी जब मैंने कहा था कि श्यामा का मुथाद में लेने जा रहा हूं बैटी हूँआ तो कितना अच्छा है क्या मैं दिमान हूँ? इसलिए श्यामा स्वस्त है जिसने पिछले छवर स्वस्ते इन मैंडों में ज्वर्भी नहीं जानी है पर श्यामा को मेरी बितर ही बितर खाये जानी कि उसने अपने इच्छाबसे जैसे अपने स्वस्त कर लिया था कि वह भी कहीं भी सिंतान बन जाए उसके अत्रित मेरी बिमारी का सायद किशी को पता भी ना था क्योंकि इस सारे कांतों में सामाने लुप से क्ले ही जाता था गर्णी में तो सभी थोड़े बहुत दुबले हो जाते हैं एक दिए उसने मुझसे कहा कि मैं डॉक्टर बिके मुखर जी से अपनी पलिक साथ कराओ मैंने टाल मदू कि तो उसने ब्रह्मास्त्र छोड़े मैं जब तक अपने को डॉक्टर को न लिख लाओगा वह खाना नहीं खाए ब्रह्मास्त्र तो मानना ही का डॉक्टर बुखर जी को बई खारके मुझस परक्षाई का आक्रमन हुआ है नुसका हा, उमोने लिख लिया और उचिजी चिंताम तो उकर पुरिटह आराम करने को का हा नुसका हुआ उमोन का परवाना हुआ है क्या मेरी विदा का स्मया था? क्या उतने ही दिनों के लिए आया था इतना ही गाने उन गुणाने के वज इतना स्रम संगर्स करने, इतने दुख संगर उधाने, स्वागत के ही साथ विदा के लिए होती, देखी तयारी क्या मैंने अपनी भविष्यवाने स्वयम करते थी? सबसे मल ववेती प्रश्न था, क्या श्यामा के भाग्य में वईतम प्लिदी उखा आया? मन्ने से मुझे डर्मिक था, वह मुझे कठें बीने लगा, कठें लगा मन्ने के पहले जिना, पुड़े आराम के अर्थ होंगे, पिश्वाने छोड़ दू, स्कूल से छुट्टी ले दू, ज्यादा दो तो बगयर तंख्वाट के लेने को तयार ले, फिर घर का खर्च कै कैसे चलेगा, शारी ग्राम को अपनी तंख्वा के बल पर गर नहीं चला सकते, कल उनकी बढ़ने हो सकती है, तब उगे एक पैसा भी गर पेजने की इस्तिती में नहोंगे, महदी महदी दवाए कहां से आएगे, किताबों से आम दनी अनियमिक और अनिस्चित है, कर्ज भी अदा करने को कम नहीं है, श्यामा ने मेरी मिनमाली सुनी, तो काप रोठी, पर तुरंत संबल भी रहे, ढड़ भी होगे, जैसे पितने पल भर में अनुभव कर लिया कि उसका कापना मैं समन नहीं कर सकूंगा, इस खबर से मेरे माता पिता को तो लगवासा मारे लाया, पि आज कराएंगे, यासित करेंगे, शारी किराम पसमरत्ता की एक उमसास लेकर रहे, मैंने कुछ दिनों के लिए उष्णों, और स्कूल से छुट्टी लेकि, किताब की विक्री से कुछ रुपे पड़े थे, उनसे दवाये मुगाली, और चार पाइप पर लेट रहा, स्यामा की शिवा सकार भोगे, डाक्टर में निस्चित होकर आराम लेने के लिए कहा था, जब बहुत उच करने को रहता था, चिंता के लिए समय ही, ही कहा था, अब तो चिंता ही चिंता करने को ही, विशेश से चिंता के शिर पर चड़े कर्ष की मेरा इलाज हो या ना हो, पर कर्ष की इससे तो जाने ही चाहिए, उसकी मेरी पदाये ही के साथ मेरी स्कार जोई थी, उसका ज्याना मेरी मरने से पहले ही मेरी मौद होगी, श्यामा के लिए में पारदर से दरपन था, उसने पुछा, किसी बाद से चिंती थो, चिंता ही खाती नहीं ने, तो दवा क्या लाग पोचाए ही, मैंने कहा, ट्रेक्स सोसाइटी मुझे पर 400 कर्ज है, कर एक सो अन्यमित्रों के, उसने जो उत्तर दिया, उससे में चौप करा, और सहसा उटकर उसे गूर कर देखने लगा, जैसे श्यामा को एक बार फीर से पेंचारने की जरूरत ही, उसने कहा था, कर्ज करने तो महारे मन अपने की बार बीर कर देखे, तुम इसकी चिंता छोड़ो, मैं सोचने लगा, स्यामा ने वेज़गा ही, अपनी छाती पर रखकर, यह बाक्य कहा, होगा, मुझे चिंता मुक्त रखने को, वह क्या नहीं कर सकती थी, मरने के लिए जो मैंने अपने आपको छोड़ लिया थ वह मुझे एक दम गलत लगा, मुझे अपने लिए, नहीं तो स्यामा के लिए जीनी का संगर्श करना चाहिए, स्यामा के लिए मैंने जीवर में कुछ नहीं किया, कभी करने के युग्यन ही रहा, अब यदि मैं उसे एसे सिति में छोड़ जाओ, कि वह मेरे मरने पर मेरा कर जी उताने की चिंता करें, तो मुझे सा जगन में अपरावी कौन होगा, नहीं, मैं स्यामा के लिए चिंताय नहीं छोड़ जाओगा, जीनी का राश्ता को जोगा, जीकर अपनी चिंताय समाब करूगा, एक राश्त जैसे मिने, कानों में इसे कहा एक राश्ता भी है, निम्रुद्रवस्ता में सांती से बैठने को, चाहे को भुखे नंके ही बैठना पड़े, उन्होंने एक सरण स्थाल बनाया था, मैं उससे नहीं वंजीत करने का कारण नहीं बना जाए था, पर यह भी ने इतिकाय कुपेंदिया है, कि मेरे माता पिता, दोनों में से किसी क अपनी छत्के मुझे अंतीन स्वासे छोनने का योग नहीं बना था, ना जाने राण कहां लागी माटिक पर उस समय में क्यासे जानगा, और एक दिन मुझे बहर आस्ता बिखाई दिया, जिस पर अपने बल पर चलकर मैं अपनी चिंताय की तमाप्त कर सकता था, इसी के लि आपके मुखरजी के पास जा रहता, डाक्टर साब, आपका इलाज बहुत महेंगा है, मेरे पास आपके इलाज के ये प्यासे नहीं, इससे तुर्वती में कुछ और कहूं या कुछ उन्होंने अपने बंदा मुन फट स्वबाव से कहा, प्यासे नहीं है तो जाओ मरो, मु यदि मुझे सौ बरस जीने का आशिवाज भी दिता, तो साइज जीने के लिए संगर्स करने का मुझे में ना बल ना, जितना मैंने उनके जाओ मरो सम्तों से संचे दिता, लड़कपन में मेरे पड़ोशी बावु भूता प्रसाद ने लुईपुने के पानी के इलाज से म मेरी ऐसे विमारी के लिए ठंडे पानी के टब में बैटकर सिप्स बार लेनी का विदान अलोपेथी में ख्षाइट ये लोगी को दूख, गी, मक्खन, अंडा अधिल से यदित लिया जागा पार, उनेके इलाज में चिकना मना था, सीप कच्ची सर्जिया, फल, विगय च और कामकाज साधर किये जाना था, मैंने बिके मुखर्चिता विष्था फार डाई, और उनेके अनुसा सिप्स बात आधंब किया तद अनुसा कुलात आधिल रखी, स्कूल भी जाने गाता, किबल राख्वासे कुशन छोड़के, उसका गोआउजा एक तरह हफ्से किताब कि विग्री से मिल जाता, श्यान ने मेरा विवोट्वा किया, जीवन वर में किशी रास्ते पर बी चला, उसने स्वस्ति पन्था कहा, और मेरे पिछे चली, मेरी स्नार्चित्ता के संब्द में बी बहुत प्रजिदिन अपनी स्यवा आसायो बिदे दी रही, सबसे अधिक अपने इच्छा बल से उसने मुझे अपने रास्ते पर ना तवर ने दिया, ना पिछे फिर ने दिया, रहा पकड़ तू, रहा पकड़ तू एक चला चलता जाएगा बदू साहा, लेकिन अपने अडिक इच्छा बल से उसने जो सबसे बड़ा सयोड दिया, और जो सबसे बड़ा चमत कर दिया वह यह था कि जितने दिन मेरा इलाज चलता रहा उसने अपने साहे रूप को जैसे इल दिया और कभी एक उगली डुखने की भी सिकायर नहीं कि साहर उसके प्रदिक इस निश्चिंतता ने मुझे अपने रूप से लड़ने का जपना बल दिया उतना कि अक्षी चीजने नहीं हो इस आत्मने इंक्रण आत्म निग्रह इच्छावल अहट योग के समझ में नहीं आता उसे क्या नाम बड़ी मंगीर उमत उसे चुखाने पड़ी अपने क्षाई ज्वर से पूर्ण दया हुंत हो जिस दिन मैंने सामाने बोजल किया 15 अप्रेब 1936 को ठीक उसी दिन वह चार पाई पर गिरी और फीर नहीं हो जो सोलारी बरापर वोग सही आपर पड़े रहने के बार 17 अबंब 1936 को उसमें अपना सर्थ शोलिया शियामा के लिए और टर्थ शिमान की अरती 18 मेञों मैं उसे दोलों को मोर्ध केसा संगर्ष करना पना मेरे संगर्ष के श्यामा ने अपनी इतनी आतरिक मंगल काम नाहदित इतना सिरोब दिया इतनी अपनी शिवादी इतना अपने पोड़िया उस संगर्स में विजई हुआ, पर उसके संगर्स में बहुत मैंने अपनी सुख कामनी बहुत सयोग दिया, बहुत सेवाज़य, बहुत अपने को दिया, पर वह पराजित हो गई, संब्वाव तह एक मर्चे की घमजूरी से, वह दिने विशे में उरुत्य की लंतिम सास्वता चिंता मिन्त नहीं हो सक्षिए यह लेसें के सब्गार तेक्ते हैं लुरूसी तो दातों की दिमानी मिंच्ट पफ़रों में आने बढ़ जाला टाव मानी तो टाला अदाय के देना तो प्रदान कर देना नुस्खा तो उपाय सब्गार फ्रसके में आ पषा जाला आत्मा आकणुस एलोपाय है तो अंग्रेज़ी पत्यति याचार पत्यति नियचुअ पत्यिपति तो प्राटपथी को चार पत्यति स्वध्य स्वध्याँ यह घ्रस्ट एक एक वाठ्य में उतर दिजी पैला प्रशन शामनिय तहां लेखक को कौन कौन से विमार्य रहती है? यह answer आपको page 25 विभी लेगा फोर्थ लाइग जिसमें लिखा है जुकाम, गुखार, खासी, शिर्दल तो answer आएगा शामनिय तहां लेखक को जुकाम, गुखा, खासी, शिर्दल जैसे विमार्या रहती थी 2. लिखक-ईलोपेती का उच्चार क्योंने कराते ? तो इसका आंसर में लिखना है क्योंकि वहां बैटा था और उन की सक्ते से बहा था 3. बच्चन जी को मुक्ता प्रसाड जीने कौन सा उच्चार रताया था ? तो बच्चन जी को मुक्ता प्रसाद जी ने लुई कुने के पाणी के प्रयोग से रोग दूर करने का उप्चार बताया था यह आंसर आपको 27 पेज के लाश्ट प्रसेंग में पहले लाइन है बच्चन जी को मुक्ता प्रसाद जी ने लुई कुने के पाणी के प्रयोग से रोग दूर करने का उप्चार बताया था प्रस्चन मुझें . सोव स्टार पD जी पहला प्रसाद। लेखक भीमारं में भी क्या काम करते थे ? लेखक भीमारं में भी क्या काम करते ?ampрах इसका आंसर देते हैं आपको ऊसार्ध में लिखना भी है सुसुमते जये और लिखते भी जाई छोटे बाई की आमदनी भी अधिक नहीं थे, महगी दवाये भी उनके लिए शिर्दन हो गई थे, इसलिए मजबूरी में बच्चन जी बीमारी में भी काम करते थे थे, क्वेशन तो, लेखर की बीमारी सुद्र स्याहा काप कर तुरन क्यों संबल दे तो दक्टर मुखर जी ने बच्चन जी को तपे मिन सक्षय की बीमारी बताई थी, पत्नी श्याहा ने सुना तो वे काप थी, उन्होंने पलबर में अरुगो कल लिया थी, उनका कापना अपनी चींता से आउपन नहीं कराना, चाहिए धी इस लिए पे तुरन के संबल गई, थर लेखर को ऐशा क्यों लगा कि उन्हें श्याहा के लिए जिनी का संदक्स करना चाहिए, पांसल इतेल, बीमारी में लेखर को कर्ज चुपाने की चींता खाये जा रहे थी, उन्हों अपनी आपको मर्ने के भीर छोड दिया या लेकिं तभी में थे श्यामा का ख्याल आया, यदि अपने कर्च का भ़र्वी उस पर छोड जाये, तो उनके प्यासा अपनाजी कौन होगा, यह सुच कर, उन्हें लगा कि उन्हें श्यामा के लिए जिनी का संदक्स करना Q4. बच्चन जी की पारिवारिक आर्थी पिर्बन नता के बारे में अपने विचार पड़ती जी बच्चन जी पिस्कुल में पढ़ा देखे, पिर्शन करा देखे और अपने किताबों से भी उन्हें कुछ पैसे में जा देखे फिर भी खर्च पुड़ा नहीं हो पाता था, चोटे बच्चन जी की बिमारी के बार स्थिती चिंता दिनक हो गए, मेंधी दबाएं खरिदना मुस्किर हो गए, बच्चन जी की आर्थित स्थिती अच्छी, नहीं दिप्रेशन में के, नीचे दिए वाक्यां सोगा भावार लगाइए, बिमारी अम्यों की हरम जाइए, गरीवों को उसे अपने पीछे न लगाणा चाहेए, अनसर जाएएं, बिमारी व्हों की हराम जो हरा वो गरावाना बती है, पैशा होने के कारण इन्ही, इनकी यह काम क्यों चुभी, चल जाती है, ये गरीवों की रोज मेंद करते रोटी या भी वोजी कमाने पड़ती है वे विमारी में काम नहीं करेंगे तो उनका जर कैसे गुणा इसे गरीबों को विमार होने से बच्चना चाहिए काम के पिछे बुखार पाते हैं तो काम नहीं करने वालों को मामुली बुखार में बहुत बड़ी निमारी लगता है लेकिन ड्रणमन वाले बैक्ति साधरन बुखार को कुछ नहीं दिने बुखार में वह अपने काम करते रहते हैं उनका बुखार अपने आप ठीक हो जाता ह सब्सक्राइब दिजिए जहां शरण जशखे लेखनी जो these 12 सो बरस जेने का आशेवा, तो सताय को बबन थर शुखुर मान पर चलने का आशेवा, तो स्वस्ती पंधी, नेक्ष्ट विरोजी संदर दीजिए, चिकना, देखते हैं लुखते हैं बाद चिकना, चिकना तो कुलते हैं लुखते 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 हैं लुखत पर दुद्धों कर थर तो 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 शांति का समार्व की सब्दा है तो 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 शांति विबुक्त पंबद दो कि विग नर्ण देत कैसे ये कि ठसकτα हाना इंति का समार्ण आपकाल